तो सबसे पहला कुश्चिन है क्या आप जानते हैं कि 15 अगस्ट 2019 को हम लोग क्या सेलिब्रेट करने वाले हैं बताइए बताइए येस सभी को पता है क्योंकि बहुत सारी वीडियो इस पर बन चुकी है मेरी दो फेस्टिवल हैं 15 अगस्ट 2019 को फर्स्ट है इंडिपेंडेंस दे जिसको हम हिंदी में स्वतंतरता दिवस कहते हैं 15 अगस्ट 1947 को हमारा देश अंग्रेजों की 200 वर्ष की गुलामी के बाद आजाद हुआ था तब ही से स्वतंतरता दिवस हर वर्ष 15 अगस्ट को मनाया जा है और इस दिन कोइंसिदेंटली रक्षा बंदन का फेस्टिवल भी है तो हम इस ओकेजिन को मनाने वाले हैं डबल एंथूसियेजम डबल जॉइव से लेकिन क्या आप जानते हैं कि कौन से ऐसे देश हैं या फिर कितने ऐसे देश हैं जो 15 अगस्ट को ही इंडिपेंडेंस दे मनाते हैं तभी वो भी इंडिपेंडेंस दे मनाते हैं क्या पता है आपको नहीं पता तो देखते रहें मेरी वीडियो अभी मैं सब को बताऊंगी कि कि वो कौन से देश हैं और वो कब से तंत्र हुए थे और 15 अगस्ट को तो ही आजाद हुए थे ओके इसके लिए आप मेरी पूरी वीडियो देखिए और अभी जाहिए जल्दी से लाइक शेयर एंड कमेंट जल्दी से कर दीजिए आपके लाइक शेयर कमेंट से ना केवल मिलेगी मुझे मोटिवेशन बलकि यह important information मिलेगी और लोगों को और लोगों को भी information के बार में बता लगेगा पढ़ेगा इंडिया आगे बढ़ेगा इंडिया शिक्षा का प्रचार जितना करो उतना कम है हम डेली बहुत सारी वीडियो अपने ग्रूप में शेयर करते हैं चलिए एक education basis की वीडियो शेयर करें और अगर एक को भी से knowledge मिलती ह है तो इंडिया की development में हम लोग जो है participate करें तो आएए देखते हैं क्या है इनकी answers तो question है भारत ही नहीं question ही sorry इसका reply है भारत ही नहीं बलकि ये चार देश भी मिनाते हैं 15 अगस्त को सुवत अंतरता दिवस्त तो भारत के इलावा कौन से देश हो गए चार और देश तो टो देखते हैं यह देश कौन कौन से है नंबर वन देश है दक्षिन कोरिया नंबर टू बहरीन नंबर त्री कांगो नंबर फोर लिंक टेस्टीम तो ये ये चार देशें, ये भी हमारी तरह पंदरा अगस्त को ही इंडिपेंदेस दे मनाते हैं दक्षिन कोरिया जो है अज़ाद होँ था 15 अगस्त-1945 को बहरींग अज़ाद होँ था 15 अगस्त-1971 को कांगो अज़ाद होँ था 15 अगस्त-1960 को और लिक टेंस्टीन अजाद हुआ था 15 अगस्ट 1866, that means 1866 को, और इन देशों को किन्नों ने गुलाम बना रखा था वो भी देखते हैं, दक्षिन कोरिया पर जपान की हुकूमत थी, बहरीन पर बृतेन की हुकूमत थी, कांगो पर फ्रांस की हुकूमत थी, और लिक प्राप्त करी, तो 15 अगस्ट को सिर्फ भारती नहीं, ये चार देश भी हैं, जो सोतंतता दीवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं, हलांकि इनके एर अगलगलग हैं, धक्षिन कोरिया का है 1945, that means 1945, भरीन का है 1971, that means 1971, कांगो का है 1960, that means 1960, और लिक टेंस्टीन का है 1866, that means 1866 लेकिन इनका जो डे है वो 15 अगस्टी है, तो 15 अगस्ट को टोटल चार देश सोतंतरता दीवस मनाते हैं, अब कौन-कौन से देश हैं, सबसे पहले है भारत, जिसमें हम रहते हैं, जो कि आजाद हुआ था 15 अगस्ट 1947 को, नमबर टू पे दक्षन कोरिया, 15 अगस्ट 1945 को अजाद हुआ था, नमबर त्री बहरीन, 15 अगस्ट 1971, नमबर फोर कांगो, 15 अगस्ट 1960, नमबर फाइव, लिंक टेस्टीन, 15 अगस्ट 1866, तो कैसी लगी ये इनफोर्मेशन है ना, एकदम यूनीक और यूसफुल, इक पसं प्राइब बटन को क्लिक कीजिए, और साथ ही में क्लिक कर दीजिए, बैल आइकन, so that हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले आपको प्रायर बेसिस पर, और सबसे पहले आप जानकारी प्राप्त कर पाएं, बहतरी, और सबसे पहले आपको और मेरे इंडिया को डवलप कर करने का, that means उस वीडियो का अपने ग्रूप में शेयर करने का, और इस जानकारी को किसी और तक ट्रांसफर करने का, thank you so much for watching this video, have a lovely day, happy independence day, bye bye